हेलो स्टूडेंट्स तो स्टूडेंट्स जैसा कि हमारी जो टेस्स सीरीज सेलरीड इसमें मोस्ट इंपॉर्टन एंसी आर्टी की क्वेस्टेंस दे रहे हैं उसको आधे के फदर प्रसीड कर रहा हूं उन स्टूडेंट को जिनको पता नहीं जो फरस्ट टाइम मुझे देख रहे हैं उन्हें थोड़ा सा स्टूडेंट्स की इसमें मैं मोस्ट इंपॉर्टन को जाधा ही इंपॉर्टन है इन चुनके आरहिं कि आप NCRT को सोच रहे हैं कि ये कितनी ज़्यादा हमारे फायदे मंद रहीगी मैं बहुत पहले से बोलता आ रहा हूँ कि NCRT ही आपको पढ़ने हैं इसके लावा कोई दूसरी तीसरी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं होती है अगर अपने NCRT अच्छे से स्टूडेंट्स पढ़ी होती है ठीक है ना देखे कभी-कभी आप बोलते हैं कि क्वेशन में फरक का रहा है यानि कि प्रिवियस यह मैं देख रहे हैं कि वह NCRT से नहीं है स्टूडेंट्स जैसे ना मैंने अगर आपको मालिया एडिशन करना सिखाया मैंने आपको सिखाया कि टू एपेल प्लस थ्री अपल इसईकोल टू फाइफ एपल होता है बस एक्जाम में अगर आ जायगा कि टू मैंगो प्लस थ्री मैंगो इजीकोल इसकोल बोते हैं यह आप ऐसा बोने लुच जाओगी कि आप कर लोगे उसे एक बात यह दूसरी बाद स्टूडेंट इसमें जो टेस्स सीरीज हमारी चल रही है इसमें मैं बोल रहा हूं आपको स्टूडेंट की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेशन से बहुत से स्टूडेंट कंटिनियस लिए उनको चिंता भी है वह बार बार जैसी मैं रुकता हूं बोल रहते हैं कि कोईशन सीरीज को आगे कंटिनिय कीजिए तो अच्छा लगता है देखकर और रिलेशन फंक्शन जो अहला चेप्टर है वह सेकेंड चेप्टर जो इंवर्स टॉगनमेट्रिक फंक्शन है वह और जो सेवन्थ चेप्टर 7.1 से लेकर 11 तक और उसकी 7.1 से 7.11 तक प्लस मिसलीनियस यह इतनी चीजिए स्टूडेंट हमने टेस सीरीज में देख लिया है इसमें हमने मोस्ट से कंटेंट इंडिफ्रेंश अबलेटी के अब जो कोई स्टूडेंट आजम देख रहे हैं 5.6 से लेकर 5.8 प्लस मिसलीनियस एक्सराइज से कंटेंट इंडिफ्रेंश अबलेटी पर जहां रखना स्टूडेंट जितना ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टन आप से कह सकते हो यह इसके तो कोईसे टिप्स पर यादे कि 7th 11th 7th 11th question most important question है बाकी तो आपको पता है डिवल डेवेटिव पर बेज़ड है उसके जो लास्ट-वाले उंपार्टिंट होते हैं अगर आपको रॉले लगरांजी किसी में भी concept clarity नहीं है तो फिर स्टूडेंट्स होनी चाहिए इसलिए कोशिस करना उसका concept clear करने ना मेरी जो वीडियो इसके description में आप contingent differentiability की playlist देखेगी उसके अंदर वीडियो से वहां से आप clear कर सकते हैं अच्छा उसके बाद miscellaneous exercise है धियान रखना student आप exercise एक time के लिए छोड़ सकते हो किसी भी chapter की है लेकिन student miscellaneous exercise छोड़ने की गलत होती है पहरे तो video lecture से clear कर लिया करो किसी में problem नहीं होगी और फिर भी अगर आपको लगता है कि by chance कुछ लगता तो यह most important question दे रहा हो इसे तो at least करना ही करना है ठीक है ना बहुत सारे student ऐसा है जिनको कोई chapter मुश्किल लगता था अच्छा लगने लगा मैं आपको बता रहा है आपकी जो भी queries हो रही है आपको जिस तरह की problems अभी आपको लग रही है वो बताना mathematics के लिए मैं time table बनाने वाला हूँ बहुत जल्दी जिसको आप लोगोंने follow करना उसके जरूरी है कि आपको input मुझे मिले कि कितने students की preparation का level क्या-क्या है ताकि मुझे समझ में आए कि मेर ही बताया से separate notebook में note करना इसके solution का लक से note करना क्योंकि examination की तुराना आपकी बहुत बड़ी जो help करेंगे students यही करने वाले students फिलाल अभी के लिए इतना ही मिलता हूँ अपने next lecture में till then goodbye have a great day